गोबरा नवापारा में खुद को रायपुर का बड़ा अफसर बताकर पूर्व में गांजा बेचने वाली एक महिला से दस हजार रुपए की ठगी करते हुए दूसरे व्यक्ति से ठगी करने का प्रयास कर रहे महिला पुरुष को गोबरा नवापारा पुलिस ने रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। थाने से मिली जानकारी के अनुसार रायपुर निवासी आरोपी ज्योति सिंह और संतोष मारकंडेय आपस में मित्र हैं। ये दोनों आरोपी बुधवार को नगर के रेलवे क्रॉसिंग के पास पूर्व में गांजा विक्रय करने वाली महिला के पास पहुंचे और अपना परिचय रायपुर के बड़े अफसर के रूप में देते हुए उसे धमकाया कि उन्हें पक्की खबर मिली है कि वह अब भी गांजा बेचती है और वे उसके विरुद्ध कार्रवाई करने वाले हैं, बचना है तो उन्हें पच्चीस हजार रुपये दे दे। इस पर महिला ने डरकर उस वक्त उन्हें दस हजार रुपये दे दिए। बाकी के पंद्रह हजार रुपये एक दो दिन में आकर लेने की चेतावनी देते हुए दोनों चले गए। शुक्रवार दोपहर दोनों ने फिर उस वक्त महिला को फोन किया और अपने नवापारा आने की जानकारी देते हुए बाकी के पंद्रह हजार तैयार रखने को कहा। इस पर महिला ने स्थानीय पुलिस को सूचना दी, जिसके बाद पुलिस उनके आने का इंतजार करने लगी, लेकिन दोनों आरोपी उक्त महिला के पास पहले ना जाकर नगर के राजिम पुल के पास एक गांजा विक्रेता युवक के पास पहुंचे और उसे भी खुद को अफसर बताते हुए उसके पास से गांजा बरामद कर पैसों की मांग कर ही रहे थे कि सूचना पर पुलिस वहां पहुंच गई और दोनों को गांजा बेचने वाले युवक व जब्ती गांजा के साथ हिरासत में लेकर थाना ले आई। थाना में पूछताछ के दौरान दोनों ने अपने आप को अफसर होने संबंधी किसी भी प्रकार के दस्तावेज प्रस्तुत नहीं कर पाए। इसके बाद देर शाम दोनों के विरुद्ध आईपीसी की धारा तीन सौ बयानवे के तहत डरा धमकाकर लूटपाट करने के आरोप में अपराध दर्ज कर गिरफ्तार करने की कार्रवाई की गई। इस मामले की जांच स्थानीय थाने से उप निरीक्षक श्रवण मिश्रा कर रहे हैं। आज दोनों को न्यायालय के समक्ष पेश किया गया। इससे पहले उनका डॉक्टरी मुआयना कराया गया। लूटपाट करने वाले लोगों ने अस्पताल में मीडिया के साथ भी बदतमीजी करने का प्रयास किया और उन्हें भी धमकी देने लगे थे। नगर में बढ़ते अपराध, अवैध धंधों को लेकर नगर के लोगों ने सोशल मीडिया में स्थानीय पुलिस की कार्यशैली पर सवाल खड़ा कर दिया है और उन्हें कटघरे पर खड़े कर दिया है। लोगों ने कहा कि स्थानीय पुलिस को नवापारा में कहां-कहां अवैध कारोबार हो रहा है इसका पता नहीं है, लेकिन बाहर के ठग लोग इतने सक्रिय हैं कि उन्हें नवापारा में होने वाले सभी अपराधों के बारे में पता है, जिससे वे आसानी से ठगी कर रहे हैं, जो कि एक सोचनीय विषय है। इस संबंध में जब डीएनएक्स मीडिया रिपोर्टर विशेश्वर हिरवानी ने सीएसपी विश्वदीपक त्रिपाठी से बातचीत की तो उन्होंने लूटपाट करने वाले इन ठग के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने की बात कही। साथ ही नगर में अवैध कारोबार करने वालों पर अंकुश लगाने की भी बात कही। DNX TV के लिए नवापारा से विशेश्वर हिरवानी की रिपोर्ट।